आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही डिलीशियस सबके फेवरेट Malpua banane ki recipe. और ये मालपुए हम गेहूं के आटे से बनाकर तैयार करेंगे बिना किसी झंझट, बहुत ही आसानी से। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर 3/4 cup गेहूं का आटा लिया है। आप कोई भी एक कटोरी या गिलास सेट करें, उससे मेज़रमेंट लें। देखिए एक कप से ये थोड़ा सा कम है। ये 3/4 cup गेहूं का आटा है, वही आटा जिससे हम घर में चपाती बनाते हैं। इसे एक बोल में डाल दिया है। अब ये मैंने 1/4 cup ली है सूजी। 3/4 cup गेहूं का आटा था, 1/4 cup सूजी है, तो टोटल हो गया 1 कप। मैंने यहाँ सूजी को मिक्सी के जार में डालकर पीस कर लिया है। आपको सूजी को पीस कर ही लेना है, बारीक कर लेना है एकदम, तभी इसे मालपुए के लिए इस्तेमाल करना है। ये सूजी आटे में डाल दी। अब ये मैं इसमें डाल रही हूँ आधा चम्मच इलायची। इलायची को दरदरा कूट के डाला है। आधा चम्मच जा रहा है दरदरा कूटा हुआ सौंफ पाउडर। इनसे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा Malpua में, तो ये दोनों चीज़ आप ज़रूर डालिएगा। मिक्स कर देते हैं इन्हें बहुत ही अच्छी तरीके से। और अब आपको क्या करना है, आपको लेना है दूध। तो आपको जो दूध है ना वो हल्का गुनगुना लेना है, इस तरीके का गुनगुना कि आप उंगली डिप करें तो आपकी उंगली उसे सहन कर सके। बहुत ज़्यादा गर्म दूध नहीं लेना है। 1 कप दूध लिया है अभी, अगर ज़रूरत होगी तो और दूध का इस्तेमाल करेंगे। दूध थोड़ा-थोड़ा करके इसमें डालते जाएं और इसे खोलते जाएं। ध्यान रखिए दूध ठंडा नहीं होना चाहिए। इस तरीके से थोड़ा-थोड़ा दूध डालते जाएंगे और इसे एकदम लम्स फ्री बैटर बनाकर तैयार करेंगे। तो यहाँ पर हमने पूरा 1 कप दूध इसमें डाल दिया है धीरे-धीरे करके। अच्छी तरह मिक्स कर लेते हैं। इसमें बिल्कुल गुठलियाँ नहीं रहनी चाहिए, बहुत ही बढ़िया एकदम स्मूथ बैटर तैयार करना है। बैटर अभी काफ़ी गाढ़ा है, ये देखिए, इससे थोड़ा सा पतला बैटर हमें मालपुए के लिए चाहिए, तो थोड़ा सा दूध हम और ले लेते हैं। 1/4 cup दूध और लिया है, इसे भी हम थोड़ा-थोड़ा करके ऐड करेंगे ज़रूरत के अनुसार। इसे बहुत ही अच्छी तरीके से हमें मिक्स कर लेना है। अब हम बैटर को चेक करेंगे। ये देखिए, जब मैं बैटर को गिरा रही हूँ तो ये रिबन के रूप में गिर रहा है, तो इसका मतलब थोड़ा दूध और डालना है। तो ये बचा हुआ दूध डाल दिया मैंने। इस तरह टोटल मैंने इसमें 1.25 cup दूध डाल दिया है। अच्छी तरीके से इसे मिक्स कर लिया है। अब ये मैंने ली है दूध की मलाई, जो घर में दूध आता है उसी की मलाई है, ताज़ा मलाई है। ये मलाई डालने से मालपुए और भी टेस्टी हो जाएंगे, बहुत ही अच्छा इनका टेक्सचर आ जाएगा। तो 2 चम्मच मैंने मलाई डाल दी है। अगर आप मलाई नहीं डालना चाहते तो इसकी जगह मावा डाल सकते हैं, मिल्क पाउडर डाल सकते हैं। तो मैंने घर की मलाई डाल दी है। अच्छी तरह इसे मिक्स कर लिया है। अब हम चेक करेंगे इस बैटर को कि इसकी कंसिस्टेंसी कैसी है। ये देखिए, इस तरह का बैटर हमें चाहिए। जब हम इसे ऐसे गिरा रहे हैं तो बहुत ही बढ़िया तरीके से गिर रहा है धार के रूप में, तो ऐसा ही बैटर हमें चाहिए।
अब आप क्या करें, इसे कवर करके रख दें 10 मिनट के लिए साइड में, ताकि इसे सूजी अच्छी तरीके से फूल जाए और तब तक हम चाशनी बना लेते हैं। तो गैस पर एक बर्तन रखें, इसमें डालें 1 कप चीनी, साथ ही इसमें आप 1 कप पानी डाल दें। अच्छी तरीके से इसे मिक्स कर लेना है। गैस का फ्लेम हाई रखेंगे और हाई फ्लेम पर जो चीनी है इसे आप मेल्ट होने दें। यहाँ पर हमें कोई एक तार या दो तार की चाशनी नहीं तैयार करनी है। बहुत ही आसानी से झटपट ये चाशनी बन जाएगी। कैसी चाशनी बनानी है वो मैं आपको अभी आगे बताऊंगी। 2-3 इलायची को दरदरा कूट कर इसमें डाल दिया है। 15 से 20 केसर के धागे डाल दिए हैं। अच्छी तरह मिक्स करेंगे। चीनी अब मेल्ट हो चुकी है तो आपको मीडियम फ्लेम पर इसे यहाँ पर 3-4 मिनट के लिए और कुक कर लेना है। केसर और इलायची डालने से टेस्ट अच्छा आएगा और केसर डालने से कलर भी अच्छा आता है। अगर आप केसर या इलायची कुछ भी इसमें नहीं डालना चाहते हैं तो स्किप भी कर सकते हैं। अच्छी तरह मिक्स कर लें और यहाँ पर हमने थोड़ी देर के लिए चाशनी को और पका लिया है। तो बस अब हम चाशनी को चेक करेंगे। देखिए, इसके लिए हमें जो चाशनी चाहिए ना Malpua के लिए, वो इस तरह की चाहिए कि आप जब ऐसे चेक करें तो ये चिपचिपी लगे, अंगूठे और उंगली के बीच में चिपचिपी लगे, कोई एक तार या दो तार ना बने, बस इस तरह शहद की तरह ये चिपकनी चाहिए आपके उंगली और अंगूठे में। तो इसका मतलब चाशनी तैयार है। तो बस अब ये बन चुकी है चाशनी। तो मैं यहाँ गैस का फ्लेम ऑफ कर दूँगी और अब आप इसे कवर करके साइड में रख दें। अब जो हमने Malpua के लिए बैटर तैयार किया था उसे भी चेक कर लेते हैं। इसे रखे हुए 10 मिनट हो चुके हैं। सूजी अच्छे से फूल के तैयार है। देखिए एकदम परफेक्ट है बैटर, ऐसा ही बैटर हमें चाहिए। तो चलिए मालपुए बना लेते हैं। तो यहाँ गैस पर मैंने रखा है एक पैन और पैन में मैंने डाल दिया है घी। जो मालपुए हैं ना वो घी में ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं, तो मैं यहाँ घी का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप चाहें तो ऑयल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। मालपुए बनाने के लिए गहरी कढ़ाई का इस्तेमाल ना करें, चौड़े तले के पैन या कढ़ाई का इस्तेमाल करें। घी इसमें ज़्यादा नहीं भरेंगे, थोड़ा ही घी भरें और इसे अच्छी तरह गर्म कर लें। जब घी गर्म हो जाए तो इसमें आप बैटर डालें। एक लैडल भर के मैंने बैटर लिया है और बीच में सेंटर में ही हमें इस तरह बैटर डालना है। गैस का फ्लेम लो टू मीडियम के बीच रखेंगे और इसे एक तरफ से सिकने देंगे। जब ये एक तरफ से सिक जाएगा और ऊपर से भी हल्का सा ड्राई हो जाएगा तब हम इसे ऐसे पलट देंगे। ध्यान रखें गैस का फ्लेम हाई ना रखें और बहुत ज़्यादा लो भी ना रखें। लो टू मीडियम के बीच आपको फ्लेम रखना है और इन्हें अच्छी तरीके से फ्राई कर लेना है।
आपको गैस का फ्लेम हाई नहीं रखना है, वरना मालपुए बाहर से सिक जाएंगे और अंदर से कच्चे रह जाएंगे। इस तरह गरम-गरम तेल भी आप इनके ऊपर बीच-बीच में डालते जाएं ताकि से ये दोनों तरफ से अच्छी तरह सिक कर तैयार हों। अब मैं आपको इसे पलट कर दिखाती हूँ। ये देखिए, जो Malpua है दोनों तरफ से बढ़िया तरीके से सिक चुका है, कलर बहुत ही बढ़िया आ गया है, डार्क गोल्डन ब्राउन हो चुका है। तो बस इसे हम निकाल लेते हैं और गर्मा-गर्म मालपुए को हम गर्म चाशनी में डालेंगे। चाशनी अगर ठंडी हो गई है तो इसे थोड़ा सा गर्म कर लें। अब हमने इसे चाशनी में डाल दिया, ऐसे डिप कर दें और लगभग तीन से चार मिनट के लिए इसे चाशनी में ही पड़ा रहने दें। तब तक आप और मालपुए फ्राई कर लें। तो यहाँ पर मैं अब इसे ढक देती हूँ और दूसरा Malpua भी आपको फ्राई करके दिखाती हूँ। ये देखिए, हमने फिर से बैटर डाल दिया। बैटर को इधर-उधर नहीं डालना है, बस सेंटर में डालें, ये अपने आप गोल शेप ले लेता है। जब एक तरफ से थोड़ा सिक जाए तो इसे सावधानी से ऐसे पलट दें। बहुत ही आसान है मालपुए बनाना, कोई भी हार्ड रेसिपी नहीं है ये, कोई भी रॉकेट साइंस नहीं है। बहुत ही आसानी से आप ये टेस्टी मालपुए घर पर बना सकते हैं। देखिए Malpua सिककर तैयार है। तो बस अब ये जो Malpua है इसे हम चाशनी में डालेंगे, निकाल लेते हैं इसे। जब मालपुए गर्म हो ना तभी आप इन्हें चाशनी में डाल दें। ये देखिए कितना सुंदर दिख रहा है ना Malpua. अब ये मैंने जो दूसरा Malpua तैयार किया था ना, इसे भी चाशनी में डाल दिया, डिप कर देते हैं इसे ऐसे। और ये जो पहले वाला Malpua है ना, जो हमने पहले बनाकर चाशनी में डाला था, इसे निकाल लेंगे। बस ऐसे ही करते जाना है, जो मालपुए बनते जाएं उन्हें डालते जाएं और जो पहले वाले हैं उन्हें चाशनी से निकालते जाएं। तो इसे प्लेट में रख लेते हैं। अब ये मालपुए मैंने सर्व कर लिए हैं। देखिए दिखने में ही कितने ज़्यादा सुंदर लग रहे हैं, इन्हें देखकर ही मुंह में पानी आ रहा है। अब यहाँ मैंने थोड़े से पिस्ता को बारीक कट किया है और इस तरह मैं ये जो मालपुए हैं इन्हें गार्निश कर रही हूँ। आप चाहें जैसे इन्हें गार्निश कर सकते हैं। बहुत ही डिलीशियस यम्मी आटे के मालपुए पूरी तरीके से तैयार हैं। इन मालपुओं को आप गर्मा-गर्म या ठंडा जैसा भी खाना चाहें ना वैसा खा सकते हैं, क्योंकि ये दोनों तरीके से ही टेस्टी लगते हैं। थोड़ी सी चाशनी इस तरह मैं ऊपर से डाल रही हूँ, आप चाहें तो डालें या ना डालें। ये देखिए सुपर टेस्टी, जैसे मालपुए मार्केट में मिलते हैं ना, सेम वैसे ही ये बनके तैयार हुए हैं। आपको इन्हें तोड़कर दिखाती हूँ, रसीले जूसी मालपुए। रेसिपी पसंद आई तो वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस और ऑल पर क्लिक करें। फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को ज़रूर फॉलो करें। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में।